नमस्कार दोस्तों, आज हम फिर्से आपके रिल लाएं हैं एक बहुत ही महत्वपून वास्तु टिप, वास्तु टिप्स फ़र आंड्स, घर में निकल रही हैं इस तरल की बार-बार चीटियां तो आने वाला है प्रले, सुनकर घिल जाएंगे आप वास्तु शास्त्र के मताबिक घर में चीटियों का निकलना हमें भविश्य के लिए कुछ संकेत देना चाता है वैसे तो देखा गया है कि घर में अकसर चीटियां यहां-वहां निकलती रहती हैं लेकिन अगर यहीं चीटियां किसी खाश दिसा से रह रहकर निकलें तो यह को होने वाले बदलाओं की और इशारा कर रहा है कई तरह की होती हैं चीचियां भविश्य के इस संकीत को समझने के लिए हमें यह भी ध्यान देना होगा कि कौन सी चीची निकल रही है आम तोर पर दो तरहती काली और लाल रंकी चीचियां पाई जाती है काली चीची को बहुत शुब माना गया है लेकिन लारगन की चीचियों के लिए भी कहा गया है कि यह भी शुब होती है लेकिन इनके निकलने की स्तिती पर विचार करना चाहिए काली चीचियों को लोग रह शांती के लिए शक्कर का आठा और खाते पदार खिलाते हैं जाने चीचियों पर निकल क्षचरा को नियुकर कोई कोई नोसे औष्य सरक केहीं। धन जारा खर्चोने का इशारा भी माना जाता है। वही कहा गया है कि अगर लाल चीजिया मुह में अंडा लेकर घर से जाएं तो यह अच्छा संकेत हैं। इस पर वास्तु शास्त्र का कहना है कि वो हमारे कश्टों को घर से बाहर निकाल रही हैं। आने वाले समय में आप अवश्य तरक्की करेंगे। वही चीजियों के लिए एक सबसे बड़ी बात कही गई है कि अगर चीजिया घर में उपर की ओर चड़ें तो यह प्रगती का संकेत हैं। इसके विप्री अगर चीजिया उपर से नीचे की हो रहा रही हैं तो इसमें अशुब दृष्टिक कोन की ओर इंगत कर रहा है। अवश ही जीवन में नुकसान हो सकता है। तो हम उमीद करते हैं कि इन टिप्स को लेकर आपने अपने जीवन के उतार चड़ाव का अच्छे से अनिलाइसिस कर सकेंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीजियो को लाइक करें। कमेंट्स जरूर शेयर करें। धन्यवाद।